आइए देखते हैं भारत के सभी राष्ट्रपतियों की सूची उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2022 तक, कार्यकाल एवं उनका राजनीतिक सफर सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। राष्ट्रपति भारत में राज्य का प्रमुख होता है। उन्हें देश का प्रथम नागरिक माना जाता है। यह देश का सर्वोच्च संवैधानिक पद है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बावन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद तिरपन के अनुसार संघ की सभी कार्यकारी शक्तियाँ उसके द्वारा या तो सीधे या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से निष्पादित की जाएंगी। निर्वाचन मंडल भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करता है। राष्ट्रपति का चुनाव संसद और राज्य के विधानमंडल के चुने हुए प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है। निर्वाचन मंडल भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करता है और इनके सदस्यों का प्रतिनिधित्व अनुपातिक होता है। उनका वोट सिंगल ट्रांसफरेबल होता है और उनकी दूसरी पसंद की भी गिनती होती है। राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच साल का होता है और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बिना भारत में कोई भी कानून लागू नहीं हो सकता है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का कार्यकाल 26 जनवरी 1950 से लेकर 13 मई उन्नीस सौ बासठ ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। भारत के राष्ट्र भारत के एकमात्र राष्ट्रपति थे जिन्होंने दो कार्यकालों तक राष्ट्रपति पद पर कार्य किया। वे संविधान सभा के अध्यक्ष भी थे और भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के प्रमुख नेता थे। उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में उन सॉरी उनको उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न दिया गया था। नेक्स्ट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इनका कार्यकाल तेरह मई उन्नीस सौ बासठ से लेकर तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म पाँच सितंबर अठारह सौ अट्ठासी को हुआ था और इसी दिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनको उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न दिया गया था। Next doctor Zakir Hussain. Doctor Zakir Hussain का कार्यकाल तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी से लेकर तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी तक इनका शासनकाल रहा। डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बने और उनकी मृत्यु पद पर रहते ही हुई थी। तत्कालिक उपराष्ट्रपति बीबी गिरी तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी से लेकर बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया था। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्ला बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक कार्यवाहक राष्ट्रपति बने। यह भारत के सबसे प्रसिद्ध तबला वादक थे। नेक्स्ट मोहम्मद हिदायतुल्ला को 2002 में भारत सरकार द्वारा कला के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। इनको भारत में शिक्षा की क्रांति लाने के लिए भी याद किया जाता है। इनके नेतृत्व में राष्ट्रीय मुस्लिम विश्वविद्यालय जामिया मिलिया इस्लामिया स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, बीबी गिरी। बीबी गिरी का कार्यकाल 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी से लेकर 24 अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी तक रहा। बीबी गिरी भारत के चौथे राष्ट्रपति थे। इनका पूरा नाम बारह गिरी वेंकट गिरी है। इनके समय में दूसरे चक्र की मतगणना करनी पड़ी थी। यह पहले भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे थे। 1975 में उनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट, फखरुद्दीन अली अहमद। इनका कार्यकाल 24 अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी से लेकर 11 फरवरी 1977 ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। फखरुद्दीन अली अहमद भारत के पांचवें राष्ट्रपति थे। दूसरे राष्ट्रपति जिनकी मृत्यु राष्ट्रपति के पद पर ही हो गई थी, बी डी जत्ती, 11 फरवरी 1977 ईस्वी से लेकर 25 जुलाई 1977 ईस्वी को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया था। नेक्स्ट, नीलम संजीव रेड्डी। इनका कार्यकाल 25 जुलाई 1977 ईस्वी से लेकर 25 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। भारत के छठे राष्ट्रपति बने और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे हैं। वे भारत के ऐसे राष्ट्रपति थे जिन्हें राष्ट्रपति के उम्मीदवार होते हुए प्रथम बार विफलता प्राप्त हुई और दूसरी बार उम्मीदवार बनाए जाने के बाद वह राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हुए थे। नेक्स्ट, ज्ञानी जैल सिंह। इनका कार्यकाल 25 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी से लेकर 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। राष्ट्रपति बनने से पहले वे पंजाब के मुख्यमंत्री और केंद्र में भी मंत्री रहे थे। भारतीय डाकघर से संबंधी विधेयक पर उन्होंने पॉकेट वीटो का भी प्रयोग किया था। उनके राष्ट्रपति कार्यकाल में बहुत सी घटनाएं घटी, जैसे ऑपरेशन ब्लू स्टार, इंदिरा गांधी की हत्या और उन्नीस सौ चौरासी में सिख विरोधी दंगा। नेक्स्ट, आर वेंकट रमन। इनका कार्यकाल 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी ईस्वी से लेकर 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। आर वेंकट रमन उन्नीस सौ चौरासी से लेकर सतासी तक भारत के उपराष्ट्रपति रहे थे। वे एक भारतीय वकील, स्वतंत्रता संग्रामी और महान राजनेता थे। उन्होंने अपने राष्ट्रपति काल में सर्वाधिक प्रधानमंत्री को उनकी पद की शपथ दिलाई थी। नेक्स्ट, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, इनका कार्यकाल 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे ईस्वी से लेकर 25 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। वे राष्ट्रपति अपने पद से पहले भारत के आठवें उपराष्ट्रपति थे। उन्नीस सौ बावन से छप्पन तक वे भोपाल के मुख्यमंत्री रहे थे और उन्नीस सौ छप्पन से लेकर सड़सठ तक cabinet minister. International bar association ने उनको लीगल प्रोफेशन में बहुत उपलब्धियों के कारण living legend of law award of recognition दिया गया था। नेक्स्ट आर के नारायण, इनका कार्यकाल 24 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी से लेकर 25 जुलाई 2002 ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। के आर नारायण अपने के आर नारायण भारत के प्रथम दलित राष्ट्रपति तथा प्रथम मलयाली व्यक्ति थे जिन्हें देश का सर्वोच्च पद प्राप्त हुआ था। वे लोकसभा चुनाव मतदान करा करने वाले तथा राज्य की विधानसभा को संबोधित करने वाले पहले राष्ट्रपति थे। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इनका कार्यकाल 25 जुलाई 2002 ईस्वी से लेकर 25 जुलाई 2007 ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम भारत के मिसाइल मैन नाम से भी जाने जाते हैं। वे पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने राष्ट्रपति पद को संभाला और भारत के पहले राष्ट्रपति जो सर्वाधिक मतों से जीते थे। उन्हें निर्देशन में रोहिणी वन उपग्रह, अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों का सफल प्रक्षेपण किया गया था। यहाँ तक कि उन्नीस सौ चौहत्तर एवं उन्नीस सौ अट्ठासी में भारत के परमाणु परीक्षण में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा था। उन्नीस सौ संतानवे में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट श्रीमती प्रतिभा सिंह पाटिल, इनका कार्यकाल 25 जुलाई 2007 से लेकर 25 जुलाई 2012 तक इनका कार्यकाल रहा। वह राष्ट्रपति बनने से पहले rajasthan की राज्यपाल रही थी। उन्नीस सौ बासठ से लेकर पचासी ईस्वी तक इनका तक वह पांच बार महाराष्ट्र की विधानसभा की सदस्य रही हैं और उन्नीस सौ इक्यानवे में लोकसभा के लिए अमरावती से चुनी गई थी। इतना ही नहीं, वह सुखोई विमान उड़ाने वाली पहली महिला राष्ट्रपति भी हैं। नेक्स्ट प्रणब मुखर्जी, इनका कार्यकाल 25 जुलाई से लेकर 25 जुलाई 2017 की सत्रह ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहा। प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति चुनाव लड़ने से पहले केंद्र सरकार में वित्त मंत्री के पद पर थे। उनको उन्नीस सौ संतानवे में सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार एवं 2008 में भारत का दूसरा सबसे बड़ा असैनिक सम्मान पद्म विभूषण प्रदान किया गया था। नेक्स्ट रामनाथ कोविंद, इनका कार्यकाल 25 जुलाई 2017 से लेकर अभी पदस्थ हैं।
रामनाथ कोविंद का जन्म 1 अक्टूबर 1945 को उत्तर प्रदेश, भारत में हुआ था। वह एक वकील और राजनेता हैं। वे भारत के चौदहवें और वर्तमान राष्ट्रपति हैं। रामनाथ कोविंद 25 जुलाई 2017 को राष्ट्रपति बने और भारतीय जनता पार्टी के सदस्य रहे। राष्ट्रपति बनने से पहले वे बिहार के पूर्व गवर्नर थे। राजनीतिक समस्याओं के प्रति उनके दृष्टिकोण ने उन्हें राजनीतिक स्पेक्ट्रम में प्रशंसा दिलाई एवं राज्यपाल के रूप में उनकी उपलब्धियां विश्वविद्यालयों में भ्रष्टाचार की जांच के लिए न्यायिक आयोग न्यायिक आयोग का निर्माण करना था। थैंक यू फ्रेंड्स, अच्छा लगता है लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलें।